Hello friends, RSS teaching centre में आपका स्वागत है। आज हम Bihar daroga का जो एडू ई गुरुकुल राकेश सर के द्वारा जो सेट प्रोवाइड किया गया है, फर्स्ट नंबर सेट स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट नंबर क्वेश्चन में क्या कर रहा है? कर रहा है बौद्ध भिक्षुओं के लिए बनाई गई लोमस ऋषि गुफा किस राज्य में स्थित है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। कहाँ? बिहार में। किस राज्य में? बिहार में। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन करा क्वेश्चन में कि अशोक के शासनकाल में प्रमुख घटनाओं में से एक अढ़ाई सौ ईसा पूर्व में राजधानी पाटलिपुत्र में बौद्ध धर्म परिषद का आयोजन किया गया था। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा, यानी कि तीसरा बौद्ध बौद्ध संगीति की बात करेंगे तो टोटल चार बौद्ध संगीति हुआ था। पहला जो बौद्ध संगीति हुआ था राजगीर में हुआ था, दूसरा जो हुआ था वैशाली में हुआ था और तीसरा जो हुआ था पाटलिपुत्रा और चौथा कुंडलवन कश्मीर में हुआ था। तो ये तीसरा हो जाएगा इसका सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन करा चौथी शताब्दी ईस्वी पूर्व में मगध की राजधानी खाली स्थान स्थानांतरित कर दी गई थी। तो इसका सही आंसर डी हो जाएगा, पाटलिपुत्रा हो जाएगा। क्या? पाटलिपुत्रा हो जाएगा इसका सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो कह रहा है चोल वंश के अंतर्गत किसानों की बस्तियों को किस नाम से जाना जाता था? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, उर के नाम से जाना जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन करा क्वेश्चन में चंद्रगुप्त मौर्य ने खाली स्थान के खिलाफ विद्रोह का नेतृत्व किया और उसे उखाड़ फेंका। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी नंद के, नंद वंश के और चंद्रगुप्त यानी कि चाणक्य के सहायता से उखाड़ फेंका था। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन करा निम्नलिखित शासकों में किसे भारत का नेपोलियन कहा जाता है? तो इसका सही आंसर समुद्रगुप्त को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मोहम्मद गौरी का पहला आक्रमण खाली स्थान में हुआ था जब उसने मुल्तान पर हमला किया। तो इसका सही आंसर सी ग्यारह सौ पचहत्तर में हमला किया था मुल्तान पर, याद रखिएगा। मोहम्मद गौरी की बात करेंगे तो भारत में तराइन का युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे में लड़ा था, तो पृथ्वीराज चौहान ने मोहम्मद गौरी को हरा दिया था। उसके बाद ग्यारह सौ बानवे में फिर लड़ा तराइन का द्वितीय युद्ध, तो फिर मोहम्मद गौरी के जीत हुआ और पृथ्वीराज चौहान इसमें हार गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन करा गुजरात के सोमनाथ मंदिर पर किसने आक्रमण किया था? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, मोहम्मद गजनबी। सोमनाथ मंदिर की बात करेंगे तो गुजरात के सोमनाथ मंदिर में दस सौ दस सौ पच्चीस ईस्वी में आक्रमण किया था और दस सौ पच्चीस में आक्रमण किया था। तो ये मोहम्मद गजनबी का ये सोलहवां आक्रमण था और गुजरात को लूट लिया था। और उसके बाद मोहम्मद गजनबी की बात करेंगे, जब लूट के गुजरात जा रहा था तो रास्ते में इसको जाटों ने लूट लिया और फिर गजनी यानी कि अफगानिस्तान जाता है और उसके बाद मोहम्मद गजनबी दस सौ सत्ताईस दस सौ सत्ताईस में, दस सौ सत्ताईस में फिर जाटों के विरुद्ध अंतिम आक्रमण जो सत्रहवां आक्रमण फिर लड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा बाबर के यानी कि बाबर के स्मरण या बाबरनामा जिसे तुजुक के बाबरी के नाम से जाना जाता है किसके द्वारा लिखा गया है? इसका सही आंसर सी हो जाएगा, सही आंसर बाबर हो जाएगा, बाबर के द्वारा लिखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो कह रहा है दिल्ली की मोती मस्जिद किस मुगल शासक ने बनाया? तो इसका सही answer option number C, Delhi के मोती मस्जिद कहेगा तो औरंगजेब, आगरा के मोती मस्जिद कहेगा आगरा के तो शाहजहां हो जाएगा। तो इसका सही आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करा है क्वेश्चन में कि खाली स्थान ब्रिटिश अधिकारियों पर हमला करने के लिए कारण अठारह सौ सत्तावन में मंगल पांडे को फांसी दे दिया गया था। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, बैरकपुर। बैरकपुर ये मंगल पांडे की बात करेंगे तो बैरकपुर के चौंतीस नेटिव इन्फेंट्री में शामिल थे और जो अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह जो शुरू हुआ दस मई, दस मई, दस मई अठारह सौ सत्तावन को बीस नेटिव इन्फेंट्री से शुरू हुआ था, जरूर याद रखिएगा। और अठारह सौ सत्तावन का जो प्रतीक है कमल और चपाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है सत्रह सौ तिरानवे में अस्थायी बंदोबस्त को लागू किया था, तब बंगाल का गवर्नर कौन था? तो इसका सही answer option number D Lord Cornwallis था। अस्थायी बंदोबस्त की बात करेंगे तो जनक कहा जाता है कॉर्नवालिस को ही कहा जाता है। अस्थायी बंदोबस्त बिहार, बंगाल, उड़ीसा ये प्रांत में लगा हुआ था और पूरे भूमि पर नो यानी कि कह सकते हैं उन्नीस प्रतिशत भूमि पर ये लगा हुआ था, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा वह अधिनियम जिसे ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी से भारत में ब्रिटिश क्राउन को सत्ता हस्तांतरित की गई, इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अंठावन के द्वारा किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन करा ब्रिटिश सरकार ने किस वर्ष में भारत में मार्ले मिंटो सुधार की घोषणा किया था? तो इसका सही आंसर डी हो जाएगा, उन्नीस सौ नौ में किया था, उन्नीस सौ नौ में किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन करा लॉर्ड कर्जन का संबंध निम्न में से किस घटना से है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, बंगाल विभाजन से है। लॉर्ड कर्जन की बात करेंगे तो इसका शासनकाल अठारह सौ निन्यानवे से उन्नीस सौ, उन्नीस सौ पाँच था, उन्नीस सौ पाँच था, अठारह सौ निन्यानवे से उन्नीस सौ पाँच था और बंगाल विभाजन लॉर्ड कर्जन के ही समय में हुआ था, ये याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है कि जी कह रहा है उन्नीस सौ सत्रह में महात्मा गांधी ने गुजरात में खेड़ा जिले में सत्याग्रह का समर्थन किया। तो इसका जो सही आंसर होगा, सोलह का सही आंसर होगा डी हो जाएगा। किसान जो फसल खराब होने और प्लेग की महामारी से प्रभावित थे, यानी कि डी हो जाएगा इसका सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करासी गोपालाचारी ने निम्नलिखित में से किस राज्य में नमक सत्याग्रह के नेतृत्व किया था? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, तमिलनाडु में किया था। तमिलनाडु में किया था राजगोपालाचारी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, मित्र मेला एक क्रांतिकारी संगठन था जिसकी स्थापना बी डी सावरकर के द्वारा कब किया गया था? तो इसका सही आंसर अठारह सौ निन्यानवे में किया गया था, अठारह सौ निन्यानवे में मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। और बी डी सावरकर के जयंती पर ही नए संसद भवन का उद्घाटन 28 मई को किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन करा निम्नलिखित में कौन से काकोरी ट्रेन डकैती मामले में आरोपी नहीं था? तो इसका सही आंसर भगत सिंह नहीं है, राजेंद्र लाहिड़ी है, रोशन सिंह है, राम प्रसाद बिस्मिल है, ये तीनों जो है काकोरी ट्रेन डकैती के मामले में आरोपी थे, भगत सिंह नहीं थे। और नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन कराए क्वेश्चन में अखिल भारत अखिल भारतीय किसान कांग्रेस के प्रथम महासचिव कौन थे? तो इसका सही आंसर डी हो जाएगा, महासचिव कहेगा तो एन जी रंगा ही थे, एन जी रंगा थे। नेक्स्ट क्वेश्चन करा संविधान सभा के भारत के संविधान को कब अस्वीकार किया गया? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को स्वीकृत किया गया था। और लागू कहेगा तो 26 जनवरी 1950। नेक्स्ट क्वेश्चन करा किसी राज्य के राज्यपाल के रूप में नियुक्ति के लिए भारत के संविधान द्वारा निर्धारित न्यूनतम आयु कितना है? तो इसका सही आंसर एक हो जाएगा, 35 वर्ष हो जाएगा। राज्यपाल के लिए कहे या उपराष्ट्रपति के लिए कहे या राष्ट्रपति के लिए न्यूनतम उम्र 25 साल हो जाएगा। लोकसभा अध्यक्ष कहे यानी कि या तो विधानसभा अध्यक्ष कहे, जिसको आप लोकसभा अध्यक्ष यानी कि जो नेता होते हैं, प्रधानमंत्री लोकसभा के ही अध्यक्ष के नेता होते हैं, तो उसका उन प्रधानमंत्री बनने के लिए न्यूनतम 25 साल होता है। और बात करेंगे राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल 30 साल, यानी कि न्यूनतम एज होना चाहिए 30 साल। और 21 साल की बात करेंगे तो ग्राम पंचायत में खड़ा होने के लिए और वोट देने का अधिकार कहेगा तो 18 वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान में न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति और न्यायपालिका की स्वतंत्रता का प्रावधान किस देश से लिया गया है? तो इसका सही आंसर डी हो जाएगा, अमेरिका के संविधान से लिया गया है। नीति निर्देशक तत्व की बात करेंगे, नीति निर्देशक कहाँ से लिया गया? आयरलैंड से। आपात उपबंध कहाँ से लिया गया? आपात उपबंध जर्मनी से।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, कर रहा है क्वेश्चन में कि निम्नलिखित में से किस, निम्नलिखित में से किस वर्ष में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संविधान सभा की मांग किया था? तो इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका जो सही आंसर होगा, इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, उन्नीस सौ चौंतीस हो जाएगा। क्या? उन्नीस सौ चौंतीस हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करा भारतीय संविधान के निम्न में से कौन सा अनुच्छेद समान नागरिक संहिता से संबंधित है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, चौवालीस है, चौवालीस है। और समान नागरिक संहिता जो लगा हुआ था गोवा में और एक करंट अफेयर में नए में लगा हुआ है, यानी कि उत्तराखंड में, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और अनुच्छेद 45 की बात करेंगे तो छः वर्ष से कम उम्र वाले बच्चों को निःशुल्क शिक्षा दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है, भारत में भारतीय संविधान का निम्न में से कौन सा अनुच्छेद एक नए राज्य का गठन की व्यवस्था करता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा तीन। देखिए तीन में, देखिए अनुच्छेद दो और तीन में क्या है, अनुच्छेद दो में है कि आप यदि भारत यदि कोई दूसरा देश के साथ युद्ध करता है और जो भी वहाँ जमीन हड़पता है और उस पर जो राज्य का स्थापना करेगा तो अनुच्छेद दो के तहत, या तो कोई आइलैंड मिलता है तो वहाँ पे राज्य का स्थापना करेगा तो अनुच्छेद दो के तहत, जबकि अनुच्छेद तीन के तहत भारत में ही जो राज है उसी में ही सीमा में परिवर्तन करता है, जैसे बिहार से झारखंड बना तो अनुच्छेद तीन के तहत हो जाएगा। तो यहाँ पर कह रहा है नए राज्य के गठन की व्यवस्था करेगा तो यहाँ पर तीन हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा निम्नलिखित में से कौन सा विषय भारतीय संविधान के ग्यारहवीं सूची के अंतर्गत है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, बी हो जाएगा स्वास्थ्य, यानी कि स्वास्थ्य और स्वच्छता हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे और कहेगा ग्यारहवीं अनुसूची में तो पंचायती राज का वर्णन है, याद रखिएगा। करा एक चौबीस में, एक सौ चौबीस में संविधान संशोधन दो हज़ार उन्नीस का संबंध किससे है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, आर्थिक आरक्षण से। किसे आर्थिक आरक्षण जो दस परसेंट का आरक्षण दिया गया है ना, इसी से संबंधित है। करा निम्न में से कौन मौलिक अधिकार से संबंधित नहीं है? तो कौन है जो मौलिक अधिकार से संबंधित नहीं? तो इसका सही आंसर डी हो जाएगा, संपत्ति का अधिकार अब मौलिक अधिकार नहीं रहा है। पहले संपत्ति का अधिकार मौलिक अधिकार था, पहले मौलिक अधिकार की संख्या सात था, अब वर्तमान में छः हो गया है, क्योंकि संपत्ति का अधिकार मौलिक अधिकार से निकाल करके अनुच्छेद तीन सौ के कम में कर दिया गया है, भाग बारह में कर दिया गया है, याद रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन कर अंतर्राज्यीय परिषद की स्थापना किस समिति के सिफारिश पर किया गया है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, सर सरकारिया आयोग के सिफारिश पर। कौन? सरकारिया आयोग हो जाएगा इसका सही आंसर। सरकारिया आयोग की स्थापना उन्नीस सौ तिरासी में हुआ था। और नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि राष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित सभी विवादों एवं शंकाओं की जांच करने का निर्णय लेने की शक्ति खाली स्थान में निहित है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी सर्वोच्च न्यायालय हो जाएगा। क्या? सर्वोच्च न्यायालय के पास हो जाएगा, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर अध्यादेश की घोषणा करने की शक्ति निम्न में से किसके पास है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, राष्ट्रपति के पास। राष्ट्रपति अध्यादेश जारी करता करेगा अनुच्छेद दो यानी कि 123 के तहत। राज्यपाल की बात करेंगे तो 213 के तहत अध्यादेश जारी करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा निम्नलिखित में से कौन कभी भारत के उपराष्ट्रपति नहीं बने? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, गुलजारी लाल नंदा नहीं बने, बीबी गिरी बने हैं, बीडी जत्ती बने हैं, जाकिर हुसैन बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा पंचायत गठित करने का चुनाव उसके विघटन की तिथि से खाली स्थान अभी समाप्त होने से पहले पूरा हो जाना चाहिए। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, छह माह, छह माह इसका सही आंसर हो जाएगा, जो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। कह रहा है निम्न में से किस केंद्र शासित प्रदेश को अंश यानी कि अंशतः राज्य का दर्जा प्रदान किया गया है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, पांडिचेरी को। किसको? पांडिचेरी को, याद रखिएगा। अभी पांडिचेरी की बात करेंगे तो अभी पुडुचेरी की बात करेंगे तो ये है तीन राज्य में, तीन राज्य में और चार स्थान में है, तीन राज्य में और चार स्थान में है। पुदुचेरी तीन राज्य में और चार स्थान में, याद रखिएगा, चार जिला है पुदुचेरी। ये केरल की बात करेंगे तो यनम, आंध्र प्रदेश की बात करेंगे, सॉरी आंध्र प्रदेश की बात करेंगे तो पुदुचेरी यनम हो जाएगा। केरल की बात करेंगे तो माहे हो जाएगा। और तमिलनाडु में दो जगह, एक कराईकल एक पुदुचेरी है, तो जरूर याद रखिएगा, तीन स्टेट में और चार स्थान पे। करा निम्न में से कौन सा सबसे बड़ा ज्ञात नक्षत्र है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, हाइड्रा हो जाएगा। क्या? हाइड्रा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करा कौन सा ग्रह सल्फ्यूरिक अम्ल की सफेद और पीले बादलों की मोटी परत से बना है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, शुक्र हो जाएगा। क्या? शुक्र हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तरी गोलार्ध में ग्रीष्मकालीन अयनंत किस दिन होता है? तो इसका सही आंसर डी हो जाएगा, इक्कीस जून को। इक्कीस जून को हो जाएगा इसका सही आंसर।
दक्षिणी गोलार्ध कहेगा तो 22 दिसंबर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करा कर्क रेखा निम्नलिखित में से किस राज्य से होकर नहीं गुजरता है? तो यहाँ पर ऑप्शन के अनुसार आंध्र प्रदेश से नहीं गुजरेगा। देखिए कर्क रेखा की बात करेंगे तो सबसे पहले गुजरात से गुजरता है, उसके बाद राजस्थान से, उसके बाद मध्य प्रदेश से, उसके बाद छत्तीसगढ़ से, उसके बाद झारखंड से, उसके बाद पश्चिम बंगाल से, उसके बाद त्रिपुरा से, उसके बाद मिजोरम से। तो ऑप्शन में आंध्र प्रदेश नहीं ना गुजरता है, तो सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा निम्नलिखित में कौन सा जल निकाय पाक जलडमरूमध्य सर्वाधिक समीप है? तो इसका सही आंसर सी हो जाएगा, मन्नार की खाड़ी हो जाएगा, मन्नार की खाड़ी हो जाएगा। Most important question. Next question है, पाक जल संधि जो है भारत और श्रीलंका को अलग करता है। निम्न में से कौन पाकिस्तान के सबसे लंबी नदी जो मानसरोवर झील से निकलती है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक सिंधु नदी है। सिंधु नदी मानसरोवर झील से निकलता है, इसकी लंबाई 2880 किलोमीटर है। जबकि बात करेंगे ब्रह्मपुत्रा की तो ये भी मानसरोवर से ही निकलता है, यानी कि मानसरोवर झील से ही निकलता है ब्रह्मपुत्रा नदी, और इसकी लंबाई 2900 किलोमीटर है ब्रह्मपुत्रा के, जरूर याद रखिएगा। सतलज की बात करेंगे तो राक, सतलज भी राकसताल झील से निकलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है मूसी तथा भीमा खाली स्थान नदी के सहायक नदी है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, तो इसका सही आंसर भी हो जाएगा कृष्णा नदी, कृष्णा नदी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से कौन भारत का तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान है? तो इसका सही आंसर डी हो जाएगा, कैमूर लमजाओ राष्ट्रीय उद्यान मणिपुर में है जो तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान है। सिमलीपाल की बात करेंगे तो ये उड़ीसा में हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करा निम्न में से कौन सा जलप्रपात शरावती नदी द्वारा बनाया गया है और भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात है? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, जोगिया गरसप्पा जलप्रपात शरावती नदी पर, जिसकी ऊंचाई 255 मीटर है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है निम्न में से कौन सी झील भारत के सबसे बड़ी मानव निर्मित झील है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, गोविंद बल्लभ पंत झील हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करा है कि निम्नलिखित में कौन अलकनंदा और मंदाकिनी के संगम है? तो इसका सही आंसर सी हो जाएगा, रुद्रप्रयाग। यहाँ से जरूर क्वेश्चन पूछता है, जरूर ध्यान दीजिएगा। रुद्रप्रयाग बोले तो अलकनंदा और मंदाकिनी, देवप्रयाग बोले तो अलकनंदा, अलकनंदा और देवप्रयाग कहे तो अलकनंदा और भागीरथी हो जाएगा, जरूर याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है प्रसिद्ध सांस्कृतिक स्थल रानी का बाव किस नदी के तट पर स्थित है? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक सरस्वती नदी के तट पर है। रानी की बाव की बात करेंगे तो सौ रुपया के नोट में जो चित्र है रानी का बाव ही है, जो गुजरात में पड़ता है रानी का बाव।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा निम्नलिखित में कौन सी नदी अरब सागर में नहीं मिलती है? तो इसका सही आंसर डी हो जाएगा, गोदावरी है जो अरब सागर में नहीं गिरती है, एक गिरती है बंगाल की खाड़ी में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन, अब गोदावरी के जो लंबाई है चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर है। करा जल संधि भूमध्य सागर को और अटलांटिक महासागर को जोड़ती है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, जिब्राल्टर हो जाएगा। क्या? जिब्राल्टर हो जाएगा इसका सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन करा कठोर मिट्टी पर एक मृत कीट के शरीर के अंग की छाप खाली स्थान का एक उदाहरण है, तो इसका सही आंसर, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, जीवाश्म हो जाएगा। क्या? जीवाश्म हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करा है लोरेंज वक्र क्या दर्शाता है? लोरेंज वक्र क्या दर्शाता है? तो इसका सही आंसर आय की विषमता दर्शाता है। आय की यानी कि वितरण दिया हुआ है, आय की वितरण भी कर सकते हैं, विषमता भी कर सकते हैं, बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है क्वेश्चन में कि पूंजीगत व्यय में पर्याप्त वृद्धि या राजस्व घाटा खाली स्थान की वजह बनता है, तो इसका सही आंसर बी हो जाएगा, राजकोषीय घाटा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करा किसी अर्थव्यवस्था में समान कीमत स्तर में निरंतर वृद्धि को खाली स्थान कहा जाता है, तो इसका सही आंसर सी हो जाएगा। क्या? मुद्रास्फीति कहा जाता है। मुद्रास्फीति, मुद्रास्फीति यानी कि मंदी के साथ मुद्रास्फीति, मुद्रास्फीति उसमें हो जाएगा, ठीक है। निम्न में से कौन सा अप्रत्यक्ष कर केंद्र सरकार द्वारा वसूला जाता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, सेवा कर हो जाएगा, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे ज्यादा जो इनकम सरकार का होता है सेवा कर से ही होता है, सेवा कर यानी तृतीय क्षेत्र। जीएसटी परिषद का अध्यक्षता कौन करते हैं? तो इसका सही आंसर डी हो जाएगा, केंद्रीय वित्त मंत्री, केंद्रीय वित्त मंत्री हो जाएगा। जीएसटी की बात करेंगे तो भारत जीएसटी दिवस एक जुलाई को मनाया जाता है और जीएसटी कब से लागू है? 2017 से भारत में। नेक्स्ट क्वेश्चन, टिंडल प्रभाव किसके कारण से होता है? तो इसका सही आंसर एक हो जाएगा, प्रकाश के प्रकीर्णन से, प्रकाश के प्रकीर्णन से हो जाएगा इसका सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है क्वेश्चन में कि क्वेश्चन में कह रहा है जी कि फॉल्मिनोलॉजी का अध्ययन है, तो संतावन का सही आंसर भी हो जाएगा, आकाशीय बिजली का अध्ययन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है किस घटना के कारण साफ आकाश का रंग नीला होता है? तो इसका सही आंसर सी हो जाएगा, प्रकाश का प्रकीर्णन के कारण, प्रकाश का प्रकीर्णन के कारण इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करा निम्न में कौन सा समीकरण भौतिकी में दाब को दर्शाता है? तो इसका सही आंसर भी हो जाएगा, बल बटा क्षेत्रफल हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन करा धातुओं के माध्यम से विद्युत चालकता को इलेक्ट्रॉनिक चालकता कहा जाता है, यह तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, तापमान में वृद्धि के साथ घटता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा प्रकाश के वर्णक्रम की व्याख्या सबसे पहले किसने किया था? तो इसका सही आंसर बी हो जाएगा, आइजैक न्यूटन हो जाएगा, न्यूटन किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन करा है पोटेशियम परमैंगनेट के एक अणु में कितने ऑक्सीजन परमाणु मौजूद होते हैं? तो इसका सही आंसर बी हो जाएगा, चार होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन डोलोमाइट किसका अयस्क है? तो इसका सही आंसर एक हो जाएगा, मैग्नीशियम का है, मैग्नीशियम का। नेक्स्ट क्वेश्चन करा निम्न में से किस तत्व में सबसे कम विद्युत ऋणात्मकता होता है? तो इसका सही आंसर बी हो जाएगा, फ्रांसियम में कम होता है, ये विद्युत धनात्मकता सबसे अधिक है फ्रांसियम। तो ग्राफीन क्या है? ग्राफीन क्या है? तो इसका सही आंसर सी हो जाएगा, कार्बन का एक अपरूप है ग्राफीन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा कोयले का जलना खाली स्थान एक अभिक्रिया है, तो इसका सही आंसर संयोजन हो जाएगा, संयोजन अभिक्रिया हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करा निम्न में से कौन सा जीव शरीर के बाहर खाद्य सामग्री को तोड़ता है और फिर उसे अवशोषित करता है? तो इसका सही आंसर सी हो जाएगा, खमीर हो जाएगा। क्या? खमीर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करा प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में निम्नलिखित में से कौन सी गैस निकलती है? तो इसका सही आंसर सी ऑक्सीजन निकलता है और श्वास के रूप में कार्बन डाइऑक्साइड लेता है। नेक्स्ट क्वेश्चन करा निम्न में से कौन सा रोग विषाणु के कारण होता है? तो इसका सही आंसर सी हो जाएगा, रुबेला है जो विषाणु के कारण होता है, टिटनेस जीवाणु के कारण होता है ये सब, और रुबेला विषाणु के कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन करा निम्नलिखित में किसकी कमी के कारण पेलेग्रा रोग होता है? तो इसका सही आंसर डी हो जाएगा, नियासिन के कमी के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन करा निम्नलिखित में कौन सा महिलाओं में प्राथमिक यौन अंग है? तो इसका सही आंसर बी हो जाएगा, अंडाशय हो जाएगा, अंडाशय हो जाएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे, महिलाओं में अंडाशय की संख्या दो होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा क्वेश्चन में कि पुष्प का कौन सा भाग स्त्री केसर के शीर्ष पर चिपचिपी सतह है, यह पराग को फंसा कर रखता है? तो इसका सही आंसर भी हो जाएगा, वर्तिका हो जाएगा, वर्तिकाग्र हो जाएगा, वर्तिकाग्र। नेक्स्ट क्वेश्चन करा कोशिका का केंद्रक एक जेली के जैसा पदार्थ से घिरा होता है, उसे क्या कहते हैं? तो उसे यानी कि साइटोप्लाज्म कहते हैं, साइटोप्लाज्म। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन कराए क्वेश्चन में कि निम्न में से कौन सी गैस रक्त की ऑक्सीजन ले जाने में सक्षमता को कम कर देता है? कम कर देता है तो इसका सही आंसर कार्बन मोनोऑक्साइड है जो कम कर देता है, ये जमने लगता है, थक्का जमाने लगता है, तो सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करा जीभ के पीछे यानी कि स्वरन या वॉइस बॉक्स के शीर्ष पर स्थित उपस्थिति के पत्ती के आकार के प्रबलम को क्या कहते हैं? तो इसका सही आंसर डी हो जाएगा, एपिग्लोटिस कहते हैं, एपिग्लोटिस जिसको हम घाटी का ढक्कन कहते हैं, जिसको हम घाटी का ढक्कन कहते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा मटकी किस राज्य के प्रसिद्ध लोक नृत्य है? मटकी का रहा है तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा मध्य प्रदेश। म से मटकी, म से मध्य प्रदेश का है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है? कर रहा है कि जैमिंग शब्द निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? तो इसका सही आंसर लॉन टेनिस हो जाएगा। क्या? लॉन टेनिस हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करा है द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज किसके द्वारा लिखा गया है? तो इसका सही आंसर एक हो जाएगा चार्ल्स डार्विन के द्वारा लिखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है रुक्मिणी देवी अरुंडेल निम्नलिखित में से किस नृत्य शैली से संबंधित है? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, भरतनाट्यम से है। और भरतनाट्यम का पुराना नाम सदीरा यानी कि सदीर कहते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में हर साल निम्नलिखित में से किस तारीख को सुशासन दिवस मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर सी हो जाएगा 25 दिसंबर को सुशासन दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, हाल ही में चौबीसवां शीतकालीन ओलंपिक 2022 का पहला गोल्ड किस खिलाड़ी के नाम है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, थेरेसी जोहांग हो जाएगा। थेरेसी जोहांग इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन करा है कि हाल ही में अमेरिका ने किस देश को अपने प्रमुख गैर नाटो सहयोगी के रूप में घोषित किया है? तो इसका सही आंसर सी हो जाएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कतर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करा हाल ही में हुई घोषणा के मुताबिक किस शहर में भारत का पहला भू भूवैज्ञानिक उद्यान पार्क बनेगा? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, जबलपुर हो जाएगा। क्या? जबलपुर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करा हाल ही में दक्षिण मबुआंग किस राज्य का पहला ओडीएफ प्लस गांव बना है? तो इसका सही आंसर बी हो जाएगा, मिजोरम का हो जाएगा। क्या? मिजोरम का हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। करा नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में अंडर 19 वर्ल्ड कप 2022 का खिताब किसने जीता? तो इसका सही आंसर डी हो जाएगा, भारत का ने जीता। नेक्स्ट क्वेश्चन करा डब्ल्यू एच ओ की घोषणा के अनुसार कितने अमेरिकी कितने अफ्रीकी देशों को एम आर एन ए तकनीक दी जाएगी? तो इसका सही आंसर बी हो जाएगा, छह देश को दिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करा किस राज्य में श्यान मुद्रा में भगवान बुद्ध की सबसे बड़ी प्रतिमा सौ फीट का निर्माण किया जा रहा है? तो इसका सही आंसर भी हो जाएगा, बिहार में किया जा रहा है, बिहार में। नेक्स्ट क्वेश्चन, बाफ्टा अवार्ड 2022 सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार मिला है, किसे मिला है? तो इसका सही answer the power of the dog को। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है कि पद्म भूषण सम्मान पाने वाले पहले पैरा एथलीट कौन बन गए हैं? तो इसका सही आंसर सी हो जाएगा, देवेंद्र झरझरिया हो जाएगा, देवेंद्र झरझरिया। नेक्स्ट क्वेश्चन, बच्चों की पुस्तक the little little the little book of joy किसने लिखा? तो इसका सही आंसर डी हो जाएगा, यानी कि डेसमंड टुट्टू और तेंजिन ग्यात्सो हो जाएगा, दोनों हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ यहाँ पर ध्यान देना है, करा है क्वेश्चन में कि किस संस्थान ने भारत की पानी समस्याओं को हल करने के लिए एक्वामैप नामक एक नया अंतर विषय जल प्रबंधन नीति केंद्र स्थापित किया जाएगा? तो एक का सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, आईआईटी मद्रास हो जाएगा। क्या? आईआईटी मद्रास हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करा है किस भा, किसे भारत के तेईसवीं नवीनतम महिला ग्रैंड मास्टर के रूप में घोषित किया गया है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, प्रियंका नुटंक यानी कि नुटकी को। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है कि भारत का कौन सा राज्य बेहतर मृदा स्वास्थ्य के लिए कार्बन तटस्थ खेती शुरू करने वाला देश का पहला राज्य बनने के लिए तैयार है? तो इसका सही आंसर भी हो जाएगा, केरल हो जाएगा। क्या? केरल हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करा किस राज्य के जी यानी कि जिंगाकिंग जारी या लिविंग रूट ब्रिज को यूनेस्को विश्व विरासत स्थलों के अस्थायी सूची में शामिल किया है? तो इसका सही आंसर एक हो जाएगा, मेघालय को शामिल किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है कि हाल ही में किस भारतीय खिलाड़ी ने स्विच ओपन बैडमिंटन चैंपियनशिप 2022 में महिला एकल का खिताब जीता? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, पीवी सिद्धू हो जाएगा, पीवी सिद्धू। यहाँ पे मैथ का क्वेश्चन है, जरूर बनाइए। छियानवे का सही आंसर सी आ जाएगा, सी आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन संतानवे की बात करेंगे तो इसका सही आंसर डी आ जाएगा। और निन्यानवे अंठानवे की बात करेंगे, ये रीजनिंग है, अंठानवे का जो सही आंसर सी आ जाएगा। और निन्यानवे की बात करेंगे तो निन्यानवे का सी आ जाएगा। और सौ की बात करेंगे तो सौ का सही आंसर डी आ जाएगा। तो आज भर इतना ही रहने देते हैं। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कर दीजिए, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिए, और कम दिन बचा है टाइम तो तेज़ी से रिवाइज जरूर कीजिए। वीडियो समाप्त करते हैं। जय हिंद, जय भारत।